नमस्कर दोस्तों मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं MD टेक्निकल चैनल तो दोस्तों ये वीडियो बनाने का मकसर्थ मेरा सिर्फ इतना है कि अगर माना आपका इंस्टाग्राम एकाउंट किसी करणवंस बंद हो जाता है ये डिलीट हो जाता है तो उसे रीकवर केसे करें एसा ही हमारे एक दोस्त हमारे पास आए हुए हैं वो एक रात में कुछ कर रहे थे जैसे कि उनके जो मोबाइल है उनका डाटा क्लीन कर रहे थे तो क्लीन करते समय एक application के माध्यम से clean कर रहे थे तो उनको यह नहीं पता था कि हमारा Facebook, Instagram और WhatsApp डिलेट हो जाएगा तो इसी उन्होंने जैसे ही उसके clean करा उनके सारा data clean हो गया जिसमें Facebook, Instagram और WhatsApp दोनों तीनों डिलेट हो चुके हैं और जो ID हमें बापत चाहिए थी वह ID नहीं आई और उनके create कर लिए new ID तो ऐसा ना करते हुए कुछ अलग तरीके से मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से यह कि तो दोस्तों मुबाइल मुबाइल हमारे पास में रखा हुआ है आप देख सकते हैं और इसमें जो नम्मर है वो भी हमने डाल दिये हैं अगर आपका मुबाइल किसी यूजर नेम ये email एड्रेस से नहीं होता है तो आप उसे मुबाइल नम्मर डालें और आप हम जाते हैं find पे पे जाने के बाद में mobile नमर जो आपने दिया है ना उस mobile नमर पर कोड आएगा यह अगर नहीं करता है तो आप कोड डाल देते हैं को ड़नाए बात bursts करेंगे तो देख सकते हैं कि आप इसमें 2 ID आ रही है । एक तो जो उपर आ आई ये वह नहीने वाली要ष ए और एक जो नीचे ये पुरानी वाली आईडी ये रहे हैं मिनकुत प्रोडर तो हम स्बस्क्राइब्स करना होगा कुलिक करना होतला हुगा तो आप देख सकते हैं कि इसमें new password के लिए नया password डालने के लिए इसमें इसने बताया गया है तो इसमें new password हम डाल देते हैं कुछ इस प्रकार से new password रहेगा इसका पासफर्ट डालें जो आपको याद रहें हैं तो पहले सबसे पहले इसमें लिखा हुआ है 6 letters and numbers you all need these password to long into your account ठीक है अगाया एससा डालें जो अच्छा हो लोंग हो 6 डिजिट का हो ठीक है ए Capital तो आप देख सकते हैं कि हमारा जो से maturity confirm shining कram यंन्फ एगाए में यह वही पासफ़र, और यह आ गय है इसे अप्डेट कर देंगे अलाव कर देंगे और आप देख सकते कि वही की वही हमारा जो एककाउंट वह दुबारा से खुल चुका है अगर यह वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें धन्यवाद